Hello students, how are you all. अभी कल मैंने आपको क्या पढ़ाया था? कल मैंने आपको बताया था चित्र को पहचान कर प्रथम अक्षर लिखना, जिसमें पहले हमने स्वरों के बारे में पढ़ा था। स्वरों में जैसे अनार, आम, तो उनका क्या लिखेंगे? आम के पास आम है तो उसके आगे आएगा आ से। किससे होता है आम? आ से आम। कल हमने व्यंजनों में पढ़ा, पिक्चर बनाई पहले हमने उनके चित्र बनाए, फिर उन्हें हमने उन्हें पहचान के उनके आगे व्यंजन लिखा। अब आज मैं आपको दो वर्णों को जोड़कर लिखना सिखाऊंगी। पहले हम दो वर्णों को अलग अलग लिखेंगे। जैसे देखिए, मैंने सबसे पहले क्या लिखा ये नंबर वन पे मैंने लिखा ये अ। क्या होता है हमारा ये अ। अब इसमें हमने बीच में ऐसे प्लस का निशान लगा देंगे और यहाँ लिख दिया हमने अब ब। अब यहाँ पे is equal to का साइन। ये हमारे देखिए दो वर्ण हैं, ये अ और ये ब। पढ़ने आते हैं ना, मैंने पढ़ा है आपको, ये नर्सरी में पढ़ चुके हैं आप। क्या है ये? छोटे अ से अनार और ये ब से बत्तख। अब हमें इन दोनों को मिलाकर लिखना है। तो जब हम इन्हें लाइन खींचेंगे बड़ी हम इस बार, अब जब हम इन्हें मिला के लिखते हैं तो पहले हम क्या लिखेंगे? जो इधर लिखा है, जो हमने पहले लिखा था उसे हम पहले लिखेंगे ऐसे। और अब इसके पास क्या लिखा हुआ है इसके बाद ये ये जो प्लस का निशान है ये नहीं लगाना अब आपको, आपको इन दोनों को जोड़ देना है। तो अब हम लिखेंगे इसके पास में ब। देखिए बीच में यहाँ प्लस का निशान था वो लगाया मैंने, अब नहीं, पहले मैंने क्या लिखा है ये अ, और उसके पास मैंने क्या लिख दिया फिर ब। अब दोनों मैंने ये जोड़कर लिख दिए। अब हम इन्हें पढ़ेंगे, कैसे पढ़ेंगे हम इसे? अब अब हम इसे ऐसे अ ब ऐसे नहीं पढ़ेंगे, हम इसे मिला के पढ़ेंगे। अब अ ब अब, क्या हो जाएगा आपका ये अ ब अब। नंबर टू। अब देखिए लिखा है मैंने न, क्या लिखा है ये न, प्लस लगाया हमने ल। अब लाइन खींचो बड़ी, क्योंकि हम दोनों हमें इन दोनों को मिला के लिखना है। अब तो बड़ी लाइन पे तो आएंगे दोनों ये। तो पहले क्या लिखा है मैंने यहाँ पे न, और उसके पास क्या लिखा है मैंने ये ल। ये क्या होता है न और ये ल, यहाँ दोनों अलग अलग है तो हमने अलग अलग पढ़े। अब हम इन्हें मिला के पढ़ेंगे। न ल, किसकी साउंड आई आपकी? न ल न ल। क्या बना आपका ये न ल न ल। नंबर थ्री। अब देखिए अगर हमारा यहाँ पे लिखा है ये ह, प्लस का निशान लगा लो ल।
अभी देखिए, यहाँ पे था न ल तो क्या बोला हमने? नल, न ल, नल। अब ये है ह ल तो क्या बन जाएगा ये? हल। देखिए बाद में दोनों में सेम ही रहा। हमने जब ये चेंज करा, हमने जब ये बदल दिया इधर वाले, तो पूरा शब्द बदल गया हमारा। नल और ये होता है हमारा हल। नल जानते हैं ना क्या होता है? जिसमें पानी आता है नल, और हल जो कि खेत में चलाते हैं किसान, वो होता है हल। नंबर फोर। अब देखिए इसमें फिर हम एक बात देखेंगे, फ प्लस ल। अब देखिए इसमें भी बाद में हमारा ला ही है इधर, लेकिन इधर हमने क्या लिख दिया ये फ, तो हम इधर इधर फ, फ लिखेंगे पहले, और बाद में तो ला ही है हमारा, तो क्या बन जाएगा हमारा ये फ ल फल। फल जानते हैं क्या होता है आप? फल जो होते हैं खाने वाले, फ्रूट्स जो खाते हैं आप। देखिए अब एक एक वर्ण बदल रही हूँ सिर्फ मैं, न ल नल, ह ल हल, फल फल। नंबर फाइव, च प्लस ल। च और ला को पास पास लिख दिया मैंने। अब अब क्या बना ये? चल चल। क्या बन गया अभी आपका? चल चल। ये था हमारा नल, हल हल, फल फल, चल चल। अभी देखिए नंबर सिक्स। अब ला वाले लिखे हमने, अब देखो हम लिखेंगे बा वाले। तो जैसे हमने देखो यहाँ पे लिखा था ये अ ब, अ ब अब, ट प्लस ब। अब यहाँ पे देखिए, देखिए ए आ था यहाँ पे और बा, अब यहाँ पे ट और बा। अब इस ट और बा को पास पास लिखेंगे, ट ब टब, ट ब टब। अगर आ बा है तो अब, ट ब टब। नंबर सेवन, स प्लस ब, लाइन खींचेंगे, स ब, स ब सब। तो जो पहले हमने इधर लिखा होता है, ये पहले जहाँ पे सा लिखा है तो यहाँ पे सा ही आएगा, और यहाँ बा लिखा है तो यहाँ पे बा ही आएगा बाद में ही। अगर देखिए हम इसे उल्टा कर दें तो कैसे हो जाएगा हमारा ये। अगर हमने पहले लिख दिया ब और अब बाद में लिख दिया मैंने स, ठीक है। अब बराबर का साइन लगा दिया हमने, यहाँ पे लाइन खींच दी। अब पहले इधर क्या लिखा हुआ है? ब, और बाद में क्या लिखा हुआ है इधर? स। अब देखिए, इसमें मैंने उल्टे कर दिए ना ये। यहाँ पे पहले क्या था? स। यहाँ बाद में है ये, और यहाँ बाद में बा था, यहाँ पहले बा आ गया। स, ब क्या होता है? हमें जो हमने पहले लिखा है वो पहले लिखना है और बाद वाला बाद में। तो स ब तो होता है हमारा सब, और ब स बस। देखिए बदल गए ना पूरे शब्द इनके। सब सब क्या होते हैं? सब बैठे हैं एक साथ। और बस क्या होती है? बस देखिए जो रोड पे चलती है वो बस। तो इसमें आपको हमेशा ध्यान रखना है, जो पहले लिखा है वो पहले लिखेंगे और जो बाद वाला है वो आगे। ठीक है, चलिए पढ़ते हैं अब एक बार इसको। अ ब अब, न ल नल, ह ल हल, फ ल फल, च ल चल, ट ब टब, स ब सब, ब सा बस। तो आपको ऐसे ही अपने दो वर्णों वाले शब्द जो हैं आपके, उन्हें आपको अपनी कॉपी में लिखना है और ये दो वर्णों वाले शब्दों को आपको पढ़ना भी सीखना है। Okay, thank you.